जो व्यक्ति कर्मठ है, जो व्यक्ति कर्मशील है, जो व्यक्ति कठोर परिश्रम करने की इच्छा शक्ति रखता है, जो कर्तव्य परायण है, वही ही सत्य के साथ जी सकता है, वह ही ईमानदार हो सकता है, वह ही ईमानदारी की राह को स्वीकार कर सकता है, वह ही न्याय का पक्षधर होता है, वही धर्म को धारण करता है, वही मानवता के सिद्धांतों को भी निभाकर जीवन चला सकता है, वह ही शांति की स्थापना भी कर सकता है। शांति की स्थापना करने के साथ साथ वह ही एक व्यक्ति ऐसा होता है जो अहिंसा के अनुरूप अपने जीवन को चला सकता है। वह ही व्यक्ति निर्मल मन का हो सकता है। वह ही व्यक्ति निश्चल मन का हो सकता है। वह ही व्यक्ति है जो अहंकार से दूर रह सकता है। ऐसा व्यक्ति दुनिया के सभी अच्छे कार्यों को करने के लिए, उन्हें निभाने के लिए, उन्हें जीने के लिए और उनके सकारात्मक, अच्छे, सुंदर, खुद के साथ अन्य लोगों के भी कल्याण की रास्ता साफ करने के लिए प्रयासरत रहता है और पक्षधर होता है। ऐसे व्यक्ति समाज में कम पाए जाते हैं, परंतु जब पाए जाते हैं तो उनका व्यक्तित्व बहुत दूर से ही देखा, समझा, परखा और पहचान कर उनका अनुसरण किया जा सकता है।